नमस्कार दोस्तो अगर आप खाना खाते हैं और खाना खाने के बाद आपको सांस फूलती है तो क्या आप लोग जानते हैं कि इसके पीछे के कारण क्या है जिसके वज़े से खाना खाने के बाद सांसे फूल रही है जी हां दोस्तो इस वीडियो में आपको पूरा कंप्लिट बताएंगे आप लोग इस वीडियो को पुरा अंतक जरूर देखिएगा क्योंकि मेरे एक भीवर से जिनको खाना खाते हैं ना वो वो अब एकती खाना खाते हैं तो उनको जो होता है कि सांसे फूलने लगती है खाना खाने के बाद तो अगर आपको भी ऐसा होता हो तो दोस्तो आप लोग इस वीडियो को पुरा देखिएगा बिल्कुल आज समझ जाएगा आप लोग कि खाना खाने के बाद सांसे क्यों फूलती है ठीके पुरा कम्प्लीट हम बता देंगे आपको अगर जोरत पढ़ जाएगा तो छोटा मुरा टीट्विन भी बता देंगे ताकि आप लोग आसानी से चुटकी में ठीक कर सकते हैं तो दोस्तो आप लोग से एक बात कर देना चाते हैं आप लोग का कोई भी कोशनो किसी भी बिमाड़े की समझ दीद अगर आपको कोई मदद नहीं कर रहा है तो हम से जरूर बोलेगा हम आपको मदद जरूर करेंगे ठीके दोस्तो वह मदद जो है आप कॉमेंट वक्स और इस्टागराम पर पुछें जवाब कर रिप्लाई हम जरूर देंगे कोई भी रिपोर्ट है इस्टागराम पर भेच दीजिए जरूर हम आपको मदद करेंगे तो आए दोस्तो हम लोग सबसे पहले समझते हैं कि खाना खाने के बाद क्या होती है सांसे फुलने लगती है त दोस्तो किसी बेमारी का कारान आपको हो सकते हैं दोस्तो कौन कौन सा बेमारी की कारान हो सकते हैं दोस्तो ये भी हम आपको पुड़ा कम्प्लीट बताएंगे इसलिए बताएंगे दोस्तो छोटा छोटा बात बताना जरूरी है क्योंकि आप मेरा यूटूब फैमली मेंब सकते हैं और यहाँ चाइनल सिरफ आप लोकरण हैं जिसका नाम है बिहार फैमली डॉक्टर ठीक है दोस्तों आप मेरा फैमली है हम आपका फैमली है तो दोस्तों आपको जो भी दिकत होगा हम से बोलेगा हम आपको मदद जरूर करेंगे comment box और Instagram पर तो आए दोस्तों हम लोग सबसे पहले समझते हैं कि खाना खाने के बाद जो सांस फूलती है दोस्तों इसके पीछे के main कारण है कि अब खाना जिस समय खाते हैं खाना खालती है उस समय के बाद आपको क्या होती है कि इस फेफरा में सही तरीके से oxygen नहीं जा पाती ह जिसके उससे आपको सांसे फूल सकती है ठीके तो दोस्तों करना क्या है कि दोस्तों जब भी खाना खाये खाल लेए इसके बाद सांसे जब फूले तो थोड़ा टहलिएगा खुट लेगा और इस तरह योगा जरूर करिएगा यससे क्या होगा कि फेफरा में oxygen जाएगा इस इसी बेमारी के कारण हो सकता है ठीके दोस्तों कौन सा बेमारी के कारण हो सकता है जिसको ज़से सांसे फूलने लगती है ठीके दोस्तों नमबर वन हम आपको बता रहे हैं अगर आपको गैस बहुत ज़्यादा पेटे में बनती है ठीके गैस बनने के कारण से सीने पर चहर तो क्या होता है कि पहुत ज़्यादव सांसे फूलने लगती है इसके बाद दोस्तों आपको बता दे रहे हैं कि अगर आप गलत सांसे झाल सकती है कि अगर आप को हार्ड में किसी भी परकार के दिकत हो यानि समझे कि अगर आपको पहले से कोई बेमारी हो, अगर आप जान ठाए कि हमको पहले से कोई बेमारी है, तो समझ लिजे कि उसके वज़र से आपको सांसे फुल सकती है, वह बेमारी कौन या तो आपको BP का सिकाईत हो, BP हाई राता हो, या लो राता हो, ठीक है इसके वज़र से भी आपको हो सकता है सांसे फुल सकती है, या सुगर के बेमारी हो इस सब के वज़र से आपको सांसे फुल सकती है, ये कब इतना बाद ध्यान रखेगा अगर आपको heart में cholesterol का निर्मान हो गया होगा तो जिसके उज़से भी आपको सांसे फूल सकती है क्योंकि फेफरा में oxygen सही से नहीं जा पाता है जिसके उज़से भी आपको क्या होते कि सांसे फूलने लगती है ठीक है अगर फेफरा में किसी पर गएगा सुजन हो जाएगा त तो तरltryky बमारी होगा तर्ट तरहky बमारी होगा ओठेंसन से क्या होता है इसके उज़े से भी आपको सांस फुलेगा इसलिए फुलेगा कि आप टेंसन तनावां में रहिएगा खाना सभी से खाईЕगा नहीं उखा आपको दिमाग खाना भी जो है, खाना हम लोग खाते हैं, तो वो दिमाग से ही खाते हैं, अगर आपको दिमाग नहीं रहेगा, तो खाना भी नहीं खा पाईएगा, इतना भाध्यान में रखिएगा, ठीक है, जाना चाहिए, भोजन नली में तो चल जाएगा, फेपरा में खाना, ठीक है, त उसको जल से जल ठीक कर देगा ठीक है करवा लेना है और अपना से भी चाहिएगा तो ठीक कर सकते हैं कैसे ठीक कर सकते हैं आपको बताद रहे और आपको मोटापा होगा तो मोटापा को कम कर लिजिएगा हो सकता है मोटापा के वज़े से आपको होता हो ठीक है मोटापा भी आप लोग कम कर लिजिएगा अगर बहुत ज्यादा गैस के वज़े से आपको सांस फूले लगड़ा है कि आपको पेट चाहरा हुआ है पिट फूला हुआ है तो एक डाइजिन सीरप ले लिजिएगा उचको 10 ते मिल सुबा सम पिलिजिएगा खाना खाने के बाद बिलकु सांस फूलना आपका खतम हो जाएगा अगर आपको लगत्यार बना रहे तो आप किसी डॉक्टर से जरूर सम पर करिएगा क्योंकि अपना सरी से बिलकु खिलवार नहीं करना है तो चले दूस्तों हम लोग नेक्स वीडियो मिलते हैं इसके लिए आपको नमस्कार जैहिन जैभाड़त